इकतीस जुलाई को हमास का पॉलिटिकल चीफ Ismail Haniyeh मारा गया। ईरान के इस्लामिक रिवॉल्यूशनरी गार्ड कॉर्प्स ने इसकी पुष्टि की है। I R G C ने बुधवार सुबह बताया कि Tehran में हानिये के ठिकानों पर रात दो बजे भारतीय समय के मुताबिक सुबह चार बजे मिसाइल से हमला किया गया। इसमें हानिये और उसके एक बॉडीगार्ड की मौत हो गई और इसके बाद एक अगस्त को Hamas military chief Mohammed Deif की इजरायली हमले में मौत हो गई। लेकिन अब हमास की पॉलिटिकल विंग का नया नेता कौन होगा, ये सवाल Ismail Haniyeh की मौत के बाद खड़ा हो गया है। जिस शख्स का नाम सामने आ रहा है वो खुद उन्नीस सौ सत्तानवे में इजराइल के हमले में बच गया था। क्या कुछ अटकलें लगाई जा रही हैं और क्या कुछ पूरा मामला है, चलिए विस्तार से जानते हैं।
कौन होगा हमास का अगला चीफ? ईरान इजराइल में जंग का खतरा।
नमस्कार, आप देख रहे हैं capital TV की स्पेशल स्टोरी और मैं हूं आपके साथ पारुल त्रिपाठी। Tehran में Ismail Haniyeh की मौत के बाद ये सवाल उठ खड़ा हुआ है कि अब हमास की पॉलिटिकल विंग का लीडर कौन होगा। इस पद के लिए खालिद मशाल का नाम सबसे ज्यादा लिया जा रहा है। मशाल को उन्नीस सौ सत्तानवे में पूरी दुनिया में तब जाना गया जब इजरायली एजेंटों ने जॉर्डन की राजधानी अम्मान में उनके ऑफिस के बाहर एक सड़क पर उसे जहर का इंजेक्शन देकर मारने की नाकाम कोशिश की गई। एक रिपोर्ट के मुताबिक इजरायली प्रधानमंत्री बेंजामिन नेतन्याहू के आदेश पर हमला किया गया था। इससे जॉर्डन के तत्कालीन राजा हुसैन इतने नाराज हो गए कि उन्होंने संभावित हत्यारों को फांसी पर लटकाने और इजराइल के साथ जॉर्डन की शांति संधि को खत्म करने की बात कही थी। इसके बाद इजराइल ने हमास नेता शेख अहमद यासीन को रिहा कर दिया, लेकिन सात साल बाद गाजा में उसकी हत्या कर दी गई।
इजराइल हमास के खात्मे पर तुला। इजराइल और पश्चिमी देशों के लिए ईरान समर्थित हमास एक आतंकवादी समूह है जो इजराइल के विनाश पर तुला हुआ है। फिलिस्तीनी समर्थकों के लिए मशाल और हमास की बाकी लीडरशिप इजरायली कब्जे से मुक्ति के लिए लड़ने वाले फाइटर हैं, जिन्होंने अंतर्राष्ट्रीय कूटनीति के विफल होने पर भी अपने मुद्दे को जीवित रखा हुआ है। अड़सठ वर्षीय मशाल निर्वासन में हमास के राजनीतिक विंग के लीडर बने थे। इजराइल द्वारा उन्हें खत्म करने की कोशिश से ठीक एक साल पहले राजनीतिक नेता के पद ने उन्हें दुनिया भर की विदेशी सरकार के साथ बैठकों में फिलिस्तीनी ग्रुप का प्रतिनिधित्व करने, सख्त इजरायली यात्रा प्रतिबंधों से मुक्त रहने के काबिल बना दिया। हमास के सूत्रों ने कहा कि मशाल हमास के सूत्रों ने कहा कि मशाल के इस्माइल हानिया की जगह समूह के सर्वोच्च नेता के रूप में चुने जाने की उम्मीद है।
ये शख्स भी हो सकता है अगला नेता।
कतर में रहने वाले सीनियर हमास अधिकारी खलील अल हया भी नेतृत्व की दौड़ में हैं। उन्होंने इजराइल के साथ अप्रत्यक्ष गाजा युद्ध विराम वार्ता में हमास के वार्ताकारों का नेतृत्व किया है। उनके लिए एक प्लस पॉइंट ये है कि वो नेतृत्व के लिए एक संभावना रहे हैं, क्योंकि वो ईरान और क्षेत्र में उसके सहयोगियों के पसंदीदा रहे हैं। मशाल उन्नीस सौ नब्बे के दशक के उत्तरार्ध से हमास के टॉप नामों में से एक रहे हैं। उन्होंने ज्यादातर समय निर्वासन में तुलनात्मक रूप से ज्यादा सुरक्षा के वातावरण में काम किया है। हमास के बाकी नेताओं की तरह मशाल भी इस महत्वपूर्ण मुद्दे से जूझ रहे हैं कि क्या फिलिस्तीनी राज्य की तलाश में इजराइल के प्रति अधिक व्यवहारिक दृष्टिकोण अपनाना है। बता दें, हमास के उन्नीस सौ अट्ठासी के चार्टर में इजराइल के विनाश या लड़ाई जारी रखने की बात कही गई है। मशाल इजराइल के साथ स्थायी शांति समझौते के विचार को खारिज करते हैं। हालांकि उनका कहना है कि हमास एक दीर्घकालिक युद्ध विराम के बदले में अस्थायी समाधान के रूप में पश्चिमी तट, गाजा पट्टी और पूर्वी यरूशलेम में एक फिलिस्तीनी राज्य को स्वीकार कर सकते हैं।
सात अक्टूबर के हमले पर मशाल का नजरिया। सात अक्टूबर दो हज़ार तेईस को इजराइल में हमास के हमले में बारह सौ लोग मारे गए, जबकि ढाई सौ से अधिक बंधक बना लिए गए। इसके जवाब में इजराइल ने हवाई हमलों और गाजा पर आक्रमण के साथ जवाबी कार्रवाई की, जिसमें उनतालीस हजार से अधिक फिलिस्तीनी मारे गए। यहूदी राष्ट्र ने हमास को खत्म करने के अभियान को आगे बढ़ाया, जिसने घनी आबादी वाले तटीय क्षेत्र को मलबे में बदल दिया है। मशाल ने कहा कि सात अक्टूबर के हमास हमले ने फिलिस्तीनी मुद्दे को विश्व एजेंडा के केंद्र में वापस ला दिया। उन्होंने अरबों और मुसलमानों से इजराइल के खिलाफ लड़ाई में शामिल होने की अपील की। मशाल के मुताबिक वर्तमान युद्ध समाप्त होने के बाद केवल फिलिस्तीनी ही ये तय करेंगे कि गाजा पर कौन शासन करेगा। उनका ये बयान इजराइल और संयुक्त राज्य अमेरिका के खिलाफ है, जो युद्ध के बाद के शासन से हमास को बाहर रखना चाहता है। मशाल पंद्रह साल की उम्र में मुस्लिम ब्रदरहुड में हुए शामिल।
मशाल ने अपना ज्यादातर जीवन फिलिस्तीनी इलाकों से बाहर बिताया है। वेस्ट बैंक के शहर रामलाह के पास सिलवाड़ में जन्मे मशाल बचपन में ही अपने परिवार के साथ खाड़ी अरब राज्य कुवैत चले गए थे, जो फिलिस्तीनी समर्थक भावनाओं का केंद्र था। पंद्रह साल की उम्र में वो मुस्लिम ब्रदरहुड में शामिल हो गए, जो मध्य पूर्व का सबसे पुराना इस्लामिस्ट समूह है। ब्रदरहुड ने उन्नीस सौ अस्सी के दशक के आखिर में इजरायली कब्जे के खिलाफ पहले फिलिस्तीनी विद्रोह के दौरान हमास के गठन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। मशाल कई सालों तक विदेश से हमास के लिए लॉबिंग करते रहे हैं, लेकिन उससे पहले वो एक स्कूल टीचर बने थे, जबकि समूह के अन्य नेता लंबे समय तक इजरायली जेलों में बंद रहे। वो जॉर्डन में अंतर्राष्ट्रीय धन उगाही के प्रभारी थे जब वह हत्या से बाल बाल बचे।
नेतन्याहू ने मशाल के बड़ा बनाने में अहम भूमिका निभाई जब उन्होंने उन्नीस सौ सत्तानवे में मोसाद एजेंटों को उसे मारने का आदेश दिया। यह आदेश यरूशलेम के बाजार में हुए बम विस्फोट के प्रतिशोध में किया गया था, जिसमें सोलह लोग मारे गए थे और जिसका आरोप हमास पर लगाया गया था। मशाल को सड़क पर जहर का इंजेक्शन लगाया गया। संदिग्ध हत्यारों को जॉर्डन पुलिस ने पकड़ लिया था। नेतन्याहू, जो उस समय प्रधानमंत्री के रूप में अपने पहले कार्यकाल में थे, उन्हें जहर के लिए मारक दवा सौंपने के लिए मजबूर होना पड़ा और इस घटना ने मशाल को फिलिस्तीनी प्रतिरोध के नायक में बदल दिया। जॉर्डन ने अंततः अम्मान में हमास के ब्यूरो को बंद कर दिया और मशाल को खाड़ी राज्य कतर में निर्वासित कर दिया। वो दो हज़ार एक में सीरिया चले गए। मशाल अब अपना समय दोहा और काहिरा के बीच बांटते हैं।
मशाल ने इसलिए छोड़ा था राजनीतिक नेता का पद।
दिसंबर दो हज़ार बारह में मशाल ने गाजा पट्टी की अपनी पहली यात्रा की और हमास की पच्चीसवीं वर्षगांठ की रैली में मुख्य भाषण दिया। ग्यारह साल की उम्र में वेस्ट बैंक छोड़ने के बाद से उन्होंने फिलिस्तीनी क्षेत्रों का दौरा नहीं किया था। मशाल के विदेश में रहने के दौरान हमास ने अपने धर्मनिरपेक्ष प्रतिद्वंदी पश्चिमी समर्थित फिलिस्तीनी प्रतिकरण पर अपना दबदबा कायम किया, जो इजरायल के साथ शांति वार्ता के लिए खुला रहा है। दो हज़ार सात के एक संक्षिप्त गृह युद्ध में हमास ने पी एस ए गाजा का कंट्रोल छीन लिया। मशाल और गाजा स्थित हमास नेतृत्व के बीच टकराव बढ़ गया। दरअसल मशाल ने राष्ट्रपति महमूद अब्बास फिलिस्तीनी प्रतिकरण के प्रमुख के साथ सुलह को बढ़ावा दिया, जो गाजा लीडरशिप को पसंद नहीं आया। इसके बाद मशाल ने घोषणा की कि वो इस तरह के तनाव के कारण पॉलिटिकल लीडर के रूप में पद छोड़ना चाहते हैं। दो हज़ार सत्रह में उनकी जगह उनकी गाजा डिप्टी हनिया ने ले ली थी।
ईरान इजराइल में जंग का खतरा।
Hamas Chief Haniyeh की बुधवार यानी कि इकतीस जुलाई को तेहरान में एयर स्ट्राइक में हुई मौत के बाद ईरान और इजराइल में जंग का खतरा बढ़ गया है। ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खेमनई ने कहा कि वो हानिये की मौत का बदला लेंगे और इजराइल पर सीधा हमला करेंगे। वहीं इजराइल के पी एम नेतन्याहू ने राष्ट्र के नाम संबोधन में कहा कि इजराइल के लिए आने वाले दिन मुश्किल हो सकते हैं, लेकिन हम हर चुनौती का सामना करने के लिए तैयार हैं। दूसरी तरफ कतर में हानिये को सुपुर्द खाक करने से पहले गुरुवार को तेहरान में उसे अंतिम विदाई दी गई। इसमें हजारों लोग शामिल हुए। तेहरान यूनिवर्सिटी में हानिये के शव को अंतिम दर्शन के लिए रखा गया। इसके बाद तेहरान के फ्रीडम स्क्वायर तक उसके शव के साथ अंतिम यात्रा निकाली गई। खामेनेई ने इसका नेतृत्व किया। ईरान में आमतौर पर सबसे वरिष्ठ कमांडर और अधिकारियों के लिए इस तरह की शव यात्रा का आयोजन किया जाता है। अब देखना यही है कि अब हमास का अगला लीडर या चीफ कौन होगा। फिलहाल इस खबर में बस इतना ही। बाकी देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप देखते रहिए capital TV.
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आप तक हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंचती रहे। आप अपना सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। हमारे साथ जुड़ने के लिए शुक्रिया।